हेलो एवरीवन, आई होप आप बहुत बढ़िया होंगे और अपनी स्टडी भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। और हमने class6 का स्टार्ट किया हुआ था प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर टेंस, जो कि यूनिट 6 में था, वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम स्टार्ट करेंगे उसी से रिलेटेड worksheet, ठीक है। ये बस उसी की worksheet करते ही फिर हम स्टार्ट कर देंगे सेवन्थ का, एट्थ का और फिफ्थ का जो थोड़ा बहुत पेंडिंग है वो सारा ही solution है वो अपलोड होता जाएगा। तो इसमें हम करेंगे worksheet नंबर 13। स्टार्टिंग में दिया हुआ है rewrite the incorrect sentence correctly. जितने भी सेंटेंसेस हमारे रोंग हैं उनको करेक्ट करना है। And write C if a sentence is correct. अगर वो पहले से ही करेक्ट है तो हमने सिर्फ सी लिख देना है, वो भी पहचान करनी है हमें, ऐसे नहीं लिख देना। फर्स्ट में आपको दिया हुआ है लॉरेंस। ये लॉरेंस बिश्नोई नहीं है जिसने सिद्धू मूसेवाले को मारा था, ये हमारी बुक वाला लॉरेंस है। Is having a sweet tooth, ठीक है। तो इज़ हैविंग यहाँ पर लगा दिया तो इसका मीनिंग हो गया कि वो काम चल रहा है, ले रहा है, प्रेजेंट में, कॉन्टिन्यूस में आ गया। तो ये यहाँ पे रॉन्ग है, तो हमने पहले क्या कट कर देना है, इज़ हैविंग को कट कर देना है और यहाँ पर आ जाएगा हैज़। और हैज़ क्यों आया, क्योंकि अगर एक पर्सन होता है तो लगता है हमारा हैज़, अगर एक से ज़्यादा है तो हमारा लगता है हैव। जैसे हम कहते हैं वी, वी तो बहुत सारे होते हैं, दे, दे भी ज़्यादा होते हैं, बॉयज़ वो भी ज़्यादा होते हैं, तो हैव लग जाएगा। अब यहाँ पे अकेला था तो लगेगा हैज़, और लगेगा कब, सिर्फ प्रेजेंट में। और बाकी आपने ये सारा का सारा सेंटेंस सेम राइट करना है, जो चेंज था सिर्फ मैंने वही बताया है और वही राइट किया है। सेकंड में है my cat Kippy is having its milk now, तो ये हमारा बिल्कुल ठीक है। तो कैट है, एक है तो इज़ लगा दिया, और हैविंग मतलब कि वो दूध पी रही है तो वो काम चल रहा है, कॉन्टिन्यूस में आ गया। थर्ड में है cheetahs are running extremely fast, तो चीताज आर रनिंग नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ क्या आ जाएगा यहाँ पे, रन आ जाएगा। उसकी एक विशेषता बताई गई, क्वालिटी बताई गई, ना कि वो अब हमको दौड़ के दिखा रहे हैं।
फोर्थ में my sister is turning sixteen next month, तो माय सिस्टर आ जाएगा टर्न्स, हो रही है सोलह साल की नेक्स्ट मंथ में होने जा रही है। फिफ्थ है grandma takes a nap in her room. Nap होता है थोड़ी देर की अपने स्लिप लेनी हो डे टाइम में, उसको बोल देते हैं, और वो ज़रूरी भी होती हैं। अगर अपन डे टाइम में थोड़ा ले लेते हैं तो रात तक अच्छे से हमारा सारा काम निपट जाता है। तो यहाँ पर आ जाएगा इज़ टेकिंग, यहाँ पर कॉन्टीन्यूस दिखाना पड़ेगा क्योंकि जो सी नैप है वो लगातार मतलब कि सोने को बोलते हैं। आधा एक घंटा अगर दिन में सो गए तो वो काम सुचारू रूप से चल रहा है, तो इज़ टेकिंग आ जाएगा। इज़ क्यों आया? क्योंकि हमारी ग्रैंड मम्मी जी एक थी, और I N G क्यों लगाया? क्योंकि काम चल रहा था। ये बन गया हमारा प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में। सिक्स है Sonali is working up early every day, तो ये तो इसने रूटीन बता दिया, तो यहाँ पर आएगा सोनाली वर्क्स, कि वो काम करती है, दैट्स इट, सिंपल प्रेजेंट में। सेवन्थ है the foundation starts at six P M, correct है ये। एट्थ है who stands next to the window, तो यहाँ पर आ जाएगा who is standing next to the window, कौन खड़ा हो रहा है। रागनी इज गोइंग फॉर नहीं आएगा यहाँ पे सिंगिंग लेसन एवरी सैटरडे, तो यहाँ पर आ जाएगा रागनी गोज, इज गोइंग को काट देंगे। सुहाना वाला आपका रहेगा करेक्ट। आगे आ गया इसका B part, complete these sentences using the present perfect. अब जहाँ परफेक्ट की बात आ जाए वहाँ पे आपको हमेशा याद रखना है क्या लगेगा, एक तो लगेगा हैज़ और एक लगेगा हैव, ये तो पक्का ही पक्का लगना है। ये लगेगा आपका सिर्फ एक पर्सन के लिए और ये लगेगा आपसे एक से ज़्यादा पर्सन आ जाए उसके लिए। और हैज़ हैव तो लगा देंगे, एक देख लिया ज़्यादा देख लिए, उसके बाद वर्ब की लगेगी हमारी थर्ड फॉर्म। ये रहेगा हमारा प्रेजेंट परफेक्ट का फॉर्मेट। तो फर्स्ट में जैसे आपको ब्रैकेट में दिया गया है शेड्यूल, तो हमने लगा देना है हैज़ शेड्यूल्ड, ईडी लगा देना है, उसकी थर्ड फॉर्म बना देनी है। इसी तरह ही सेकंड में लाई दिया हुआ है, तो यहाँ पर आ जाएगा have lain, L A I N, और थर्ड में ले दिया हुआ है तो इसका हो जाएगा has laid, L A I D, ये हो गया थर्ड फॉर्म। और हैज़ क्यों लगाया क्योंकि अकेला था। और फोर्थ में हो जाएगा has bid about a thousand dollar for that painting. ठीक है, अब चलेंगे नेक्स्ट पेज पे।
फिफ्थ है हमारा द स्टूडेंट, यहाँ पे ब्रैकेट में दिया हुआ था सिक, तो यहाँ पर दिया हुआ एस, मतलब कि स्टूडेंट बहुत सारे हैं, एक को नहीं कह रहा ये, तो यहाँ पर हो जाएगा हैव और सिक का बनेगा S O U G H T. Six में है नॉट ड्राइव, तो हो जाएगा हैज़ नॉट ड्राइवन। सिक्स में हो जाएगा विवेन हैज़ नॉट और ड्राइव का बन जाएगा D R I V E N. Seventh है the new department head not manage हमको दिया हुआ था ब्रैकेट में और इसका बना देंगे हैज़ नॉट मैनेज्ड। और लास्ट में है आई, आई के साथ तो हमेशा हैव ही लगता है, लेकिन यहाँ पर ब्रैकेट में भी हैव दिया हुआ है, तो यहाँ पर इसका हम बना देंगे third form had my breakfast, breakfast मतलब कि मैंने मेरा ब्रेकफास्ट कर लिया है, काम ख़त्म हो गया है, तो वहाँ पर हैड लगता है। सी में है join this pair of sentences to form single sentence is the present perfect continuous tense, मतलब कि हमने किसमें इसको बनाना है, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस। तो उसका हम क्या देखते हैं प्रेजेंट परफेक्ट का, एक तो हैज़ या फिर हैव, पहले तो यही लगेगा, उसके बाद लगेगा हमारा बीन, बीन भी पक्का है, कंपलसरी है, और उसके बाद लगेगा आई एन जी, क्योंकि उसने कॉन्टिन्यूस बोला है। ये हमारा परफेक्ट के लिए और ये हमारा कॉन्टिन्यूस के लिए। फर्स्ट है द फोरेंसिक टीम स्टार्टेड, यहाँ पर स्टार्टेड को हटा देंगे, इसकी जगह आ जाएगा आपका has been tested the evidence, और फिर हम लगाएँगे सिंस लास्ट वीक, बाकी सारे को हम कट कर देंगे। एक तो स्टार्टेड को कट कर देना है और they are still doing it इसको कट कर देना है। इनकी जगह हमने एक तो हैज़ बीन यूज़ करना है और एक यहाँ पर सिंस लगाना है, और बाकी सारा आपका रहेगा same to same sentence complete. Second में है द टीचर स्टार्टेड, तो यहाँ पर स्टार्टेड को काट देना, यहाँ पर लगा देना हैव बीन, हैव बीन, क्योंकि टीचर्स बहुत सारे हैं, ऐसे लगाया उसने तो हैव आएगा। Have been checking the answer sheet since the morning. Since कब लगता है, जब तब से लेकर के अब तक, मतलब वो चेक करते ही जा रहे हैं, काम चल रहा है और बहुत पहले से चल रहा है। उसने टाइम भी दिया कि मॉर्निंग से है, तो सिंस का मतलब बन जाएगा तब से अब तक।
थर्ड में है अंकिता एंड हर फ्रेंड्स। अब फ्रेंड्स है, फ्रेंड्स के पीछे आपको दिखाई दे रहा होगा ऐसे लगा हुआ है, तो ये ज़्यादा है, तो ज़्यादा के लिए लगता है हैव. बीन हमको लगाना ही है, आई एन जी हमको लगाना ही है, विनिंग हो जाएगा। द इंटरसिटी क्विज टूर्नामेंट, फिर आएगा for the last three year, और बाकी सारा जितना दिया हुआ है हमने कर देना कट। नेक्स्ट में है माई यूनिवर्सिटी, अब यूनिवर्सिटी एक है तो आएगा हैज़, बीन हमने लगाना ही है। पब्लिशिंग आई एन जी हो जाएगा a newsletter every month for the last five years, और कट हमने क्या करना है ये वाला, they have done this. Fifth में हम स्टार्टेड को कट कर देंगे और यहाँ पर लगा देंगे हैव बीन, और कंट्री के बाद लगेगा फोर, और यहाँ से अगो से लेकर के सारा काट देंगे। सिक्स में है श्रेया, श्रेया एक है तो यहाँ पर क्या लगेगा हैज़ और बीन, बाकी उसने राइटिंग के तो आई एन जी लगाया ही हुआ है, तो writing a letter to her cousin in Melbourne since yesterday, बाकी सारा कट कर देंगे। सेवन्थ है द चिल्ड्रन स्टार्टेड, तो चिल्ड्रन ज़्यादा होते हैं, अगर एक होता तो चाइल्ड आता, तो चाइल्ड का इसने कर दिया प्लूरल फॉर्म में चिल्ड्रन, तो हम लगा देंगे हैव, बीन लगाना ही है, और जो सा डिगिंग है वो पहले ही आई एन जी में है। A tunnel in the backyard since early today, कि वो खोद रहा है एक टनल को घर के पीछे वाले साइड में, सिंस अर्ली टुडे मतलब कि तब से लेकर के अब तक काम चल रहा है, तो सिंस लगता है। यह है लिसा विजिट्स, लिसा एक है तो आ जाएगा has been visiting her grandparents in Delhi very every Christmas for the past ten years. Okay, तो हमारी जो सी worksheet थी थर्टीन, ये होगी हमारी डन। ओके, अब हम करेंगे फोर्टीन और फिफ्टीन, उसके बाद क्लास फिफ्थ का या सेवन्थ का या एट्थ का। मैं सेवन्थ का सोच रही हूँ क्योंकि लास्ट, लास्ट सेमेस्टर में भी उनकी सिर्फ दो ही यूनिट गई थी। सारा सोल्व किया हुआ है मैंने पूरी बुक का, और अब बस अपलोडिंग ही बाकी है। जो आप कहोगे वही आता जाएगा। Thank you.